मध्य प्रदेश की नगर पालिका सिवनी के द्वारा कबाड़ में रखा हुआ सामान नीलाम होने जा रहा है। नगर में फिल्टर चौक में रखा हुआ कबाड़ अब कुछ दिनों में नीलाम हो जाएगा। ये बहुत अच्छी बात है कि जो सामान प्रयोग में नहीं है उसकी नीलामी करके उस पैसे का उपयोग नगर पालिका नगर के विकास में उपयोग में लेगी। यह अच्छी पहल है, लेकिन वही फिल्टर में रखा पुराना लगभग 50 से 70 वर्ष पुराना रोड रोलर नगर पालिका नीलाम करने जा रही है, जिसको लेकर नगरवासियों में आक्रोश व्याप्त है। नगरवासियों का कहना है कि वर्षों पुराना लगभग 50 से 70 साल पुराना रोड रोलर एक धरोहर के रूप में संजोकर रखा जा सकता है, लेकिन नगर पालिका इस धरोहर को भी कबाड़ में कौड़ियों के भाव में बेचने को आमादा है। जबकि रोड रोलर को देखने से लगता है कि वो वर्षों पुराना है और संभवतः भाप से चलने वाला है। ये ऐसी चीज है जो कि अब विलुप्त हो गई है या विलुप्त होने की कगार में है। वहीं नगर पालिका इसी धरोहर को कौड़ी के भाव में बेचने में लगा हुआ है, जबकि नगर पालिका को इस रोड रोलर को दुरुस्त करके किसी ऐसे स्थान में रखना चाहिए जिससे कि आने वाली पीढ़ी इसको देखकर जान सके, पहचान सके, अनुभव कर सके कि इस रोड रोलर के उपयोग से कि कभी नगर की सड़क बना करती थी। इसका उपयोग नगर के विकास में किया जाता था, लेकिन कहीं ना कहीं नगर पालिका इसकी अनदेखी कर रही है। इस रोड रोलर को धरोहर के रूप में रखने के लिए नगर के ही एक नागरिक राकेश विश्वकर्मा ने कलेक्टर और नगर पालिका अधिकारी को आवेदन सौंप निवेदन किया है कि इस रोड रोलर को धरोहर के रूप में रखा जाए, ऐसे कबाड़ के रूप में ना बेचा जाए। आपको बता दें कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। इसका जीता जागता उदाहरण सिवनी सर्किट हाउस में देखा जा सकता है, जहां fire box steam road roller सजोकर रखा गया है, जो कि ब्रिटिश की मार्शल कंपनी द्वारा निर्मित वर्ष 1910 का है। लोक निर्माण विभाग द्वारा इसका उपयोग मार्ग निर्माण में सामग्री को संघनित करने हेतु किया जाता था। Fire box steam road roller के साथ अभी भी लोग फोटो या सेल्फी लेते दिखाई देते हैं।